ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं पॉलिटॉक्स, राजनीति का कच्चा चिट्ठा।
बिहार में अगले साल विधानसभा चुनाव होने हैं। ऐसे में यहाँ की आबोहवा में अभी से अलग ही सियासी महक घुलने लगी है। वर्तमान में बीजेपी और जदयू की मिलीजुली सरकार की बागडोर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के हाथों में है, लेकिन गठबंधन के इस घोड़े पर नीतीश कितने दिन सवारी कर पाएंगे और आने वाले विधानसभा चुनाव तक ये गठबंधन चलेगा भी या नहीं, इस पर संशय के बादल मंडराने लगे हैं। बीजेपी और जदयू नेताओं में तनातनी तो लंबे समय से चली आ रही है, लेकिन ये सुर्खियों में तब आई जब केंद्रीय मंत्रिमंडल में एक भी कैबिनेट मंत्री का पद जनता दल यूनाइटेड यानी जदयू को नहीं मिला। इस पर जदयू चीफ nitish kumar ने सीधे तौर पर अपनी नाराजगी भी जाहिर की और सांकेतिक भागीदारी लेने से इनकार करते हुए राज्य मंत्री का पद ठुकरा दिया। इसके तुरंत बाद nitish kumar ने प्रदेश मंत्रिमंडल का विस्तार करते हुए बीजेपी के किसी विधायक को उसमें शामिल नहीं करके हिसाब बराबर कर दिया। इसके बाद से दोनों पार्टियों के बीच रिश्तों में कड़वाहट की खाई और गहरी होती चली गई। 2015 के विधानसभा चुनाव में जदयू ने lalu prasad yadav की पार्टी राजद के साथ मिलकर महागठबंधन के बैनर के तले चुनाव लड़ा था। जदयू और राजद की ये जोड़ी बीजेपी और Congress दोनों पर ही भारी पड़ी और nitish kumar के नेतृत्व में महागठबंधन की सरकार बनी। लेकिन इस दोस्ती की डोर में जल्द ही गांठ पड़ गई और nitish kumar ने महागठबंधन से जदयू को अलग कर लिया। नीतीश ने सियासी हलकों में हलचल बढ़ाते हुए केवल 12 घंटों के अंदर बीजेपी से हाथ मिलाकर फिर से अपनी सरकार बना ली। बीजेपी के सुशील कुमार को डिप्टी सीएम का पद मिल गया। हालांकि इस गठबंधन को तीन साल से अधिक हो गए हैं, लेकिन तकरार की खाई दिन ब दिन बढ़ती गई। दोनों पार्टियों के नेताओं ने इस खाई को पाटने की बजाय और गहरा करने का काम किया है। जदयू के राष्ट्रीय महासचिव और राज्यसभा के पूर्व सदस्य पवन वर्मा के ताज़ा बयान से गठबंधन में रिश्तों की कड़वाहट का पता चलता है। उन्होंने साफ तौर पर कहा, अगर बीजेपी को लगता है कि वह अकेले चुनाव लड़कर सफल हो जाएगी तो वह निर्णय ले सकती है, उसे निर्णय करना हो तो कर ले। दरअसल उन्होंने ये बयान एक बीजेपी नेता पर पलटवार करते हुए दिया था, लेकिन वर्मा के इस बयान से बीजेपी के लिए जदयू की नाराजगी और कड़वाहट का सीधे सीधे पता चलता है। इससे पहले बिहार के बीजेपी एमएलसी सच्चिदानंद राय ने बयान देते हुए कहा था कि पार्टी नेतृत्व नीतीश सरकार को दिए समर्थन पर विचार करे। उनके इस बयान ने प्रदेश की दोनों पार्टियों को हिलाकर रख दिया। उनके बयान से बीजेपी नेतृत्व भी चिंतित हुआ और राय को नोटिस जारी कर स्पष्टीकरण मांगा गया।
इससे पहले केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह भी रोजा इफ्तार की दावत के मौके की तस्वीरों के जरिए nitish kumar पर निशाना साध चुके हैं। अब आने वाले विधानसभा चुनाव में बीजेपी और जदयू दोनों कंधे से कंधा मिलाकर चुनाव लड़ेंगे या फिर अलग अलग ये अभी तक भविष्य के गर्भ में छिपा है। लेकिन विधानसभा चुनाव से पहले दोनों पार्टियों के बीच कड़वाहट और ज्यादा बढ़ने लगी है। दोनों के बीच आई इस खटास का फायदा राजद पूरी तरह से उठाने के फिराक में है। सूत्रों के मुताबिक राजद के कुछ नेताओं ने nitish kumar से इस बारे में बात करना शुरू कर दिया है, लेकिन nitish kumar पिछले वाकये को अब तक नहीं भूल पाए हैं, इसलिए हर कदम फूंक फूंक कर रख रहे हैं। हालांकि बीजेपी का साथ छोड़ना उन्हें भारी पड़ सकता है, इस बात को nitish kumar भली भांति जानते हैं। ऐसे में नीतीश फिलहाल अपने तरकश के सभी तीर संभाल कर रखे हुए हैं ताकि सही समय पर एकदम सटीक निशाना लगा सकें। वह निशाना बीजेपी पर होगा या फिर राजद पर, इसके लिए थोड़ा इंतजार करना होगा। पॉलिटॉक्स ब्यूरो, दिल्ली।
ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं पॉलिटॉक्स, राजनीति का कच्चा चिट्ठा।